नमस्कार साथियों, UPSC current affairs programme में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है। आइए जानते हैं इस वक्त की अपडेट। पुतिन नहीं लेंगे BRICS शिखर सम्मेलन में हिस्सा। हाल ही में रूसी राष्ट्रपति के प्रवक्ता दमित्री पेस्कोव ने बताया कि रूसी राष्ट्रपति Putin BRICS शिखर सम्मेलन के लिए दक्षिण अफ्रीका नहीं जाएंगे। साथियों, दक्षिण अफ्रीका जाने के बजाय राष्ट्रपति Putin वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जोहानिसबर्ग में होने वाले BRICS शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। आपको बता दें कि दक्षिण अफ्रीका के जोहानिसबर्ग में BRICS के पंद्रहवें शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाना है। इस तीन दिवसीय सम्मेलन का आयोजन 22 अगस्त से 24 अगस्त 2023 तक किया जाएगा। बता दें कि इस शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय BRICS और अन्य देशों के बीच संबंध विकसित करना होगा। साथ ही इस जोहानिसबर्ग BRICS शिखर सम्मेलन में सदस्य देशों की संख्या बढ़ाने पर भी चर्चा की जाएगी। गौरतलब है कि सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, अल्जीरिया, मिस्र, बहरीन और ईरान सहित दुनिया के 19 देशों ने BRICS संगठन में सदस्य देश के तौर पर शामिल होने में रुचि व्यक्त की है। BRICS के देशों की तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था, उभरता व्यापार और डी डॉलरीकरण के उद्देश्य से नई मुद्रा प्रणाली शुरू करने की योजना के कारण दुनिया भर के तमाम देश BRICS संगठन का सदस्य बनना चाह रहे हैं। आपको बता दें कि BRICS दुनिया की पांच उभरती अर्थव्यवस्थाओं ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका का एक संगठन है। BRICS देशों के बीच द्विपक्षीय संबंध मुख्य रूप से समानता, पारस्परिक लाभ और गैर हस्तक्षेप की नीति पर आधारित है। आपको ज्ञात होना चाहिए कि BRICS का उद्देश्य शांति, सुरक्षा, विकास और सहयोग को बढ़ावा देने के साथ ही न्यायसंगत और निष्पक्ष दुनिया की स्थापना करना है।